नमस्कार फ्रेंड्स, फ्रेंड्स क्या आप जानते हैं कि कलाकार के तीन विशेश शब्द अंग्रेजी में परियुक्त होते हैं पहला है Artist आ-R-T-I-S-T आ-R-T-I-S-T-E जिसका उच्छारमता आ-R-T-I-S-T-E जिसका उच्छारमता आ-R-T-I-S-T थोड़ा से खींच करके बोलना है और तीशरा जो शब्द है कलाकार के लिए जो प्रिप्थ होता है वह či Artisan, A-R-T-I-S-A-N हम लोग इस video lecture में यही तीन शब्दों के बीच में difference करना अच्छी तरह से सीखेंगे इस पर आधारित प्रॉब्लम्स भी competitive exams में काफी बार आ चुके हैं तो चलते हैं हम लोग सबसे पहले artist के बारे में जानकारी हासिल करते हैं artist ARTIST ऐसे बेखती है जो especially canvas पर चित्र उतारने का काम करता है और उतारने में वो काफी दक्छ होता है तब जैसे हम लोग कहेंगे MF Hussain was an artist, वो एक artist थे किंतु हम लोग कभी भी नहीं कह सकते हैं कि Amida Bachchan एक artist है या आप Saif Ali Khan या अक्षय कुमार यह सब artist है यह सब artist नहीं है तब वे सब क्या है वे सब artist है A-R-T-I-S-T-E समझ में आए जो कि stage performers रहते हैं जो कि filmों में काम करते हैं वे canvas पर चित्र बनाने का काम नहीं करते हैं वे stage पर या विशेस जगर पर विशेस spot पर वह अपना action दिखाने का काम करते हैं इसलिए ऐसे जो कलाकार है उसे हम लोग कहते हैं artist लता मंगेशकर जी वो एक artist है A-R-T-I-S-T-E है वो ठीक है तो यह artist और artist में difference हुआ अब हम लोग artisan के बारे में जाते हैं artisan ऐसे कलाकार है जो हाथ की कलाकारी दिखाता है हाथ की कलाकारी कौन दिखाता है एक जुलाहा दिखाता है वेवर जिसको हम लोग कहते हैं हिंदी में कहते हैं कुमार कौन दिखाता है ब्लैक स्मित दिखाता है मतलब लुहार दिखाता है कौन दिखाता है तो सुनार दिखाता है मतलब गोल्ड स्मित दिखाता है तो ऐसे लोग है जो अपनी हाथ का परयोग करके लोगों को आकरशित करें तो ऐसे वेक्ति को हम लोग कहते है आर्टीजैन एक दरजी भी मतलब टेलर मास्टर भी वो क्या कहलाएगा वो आर्टीजैन कहलाएगा न तो वो artist है न तो वो artist है ठीक है तो यह रहा तीनों ही शब्दों में exact difference और आपसे आशा है कि आप at least artist और artist शब्दों को आप interchangeably अपने day-to-day conversation में परयोग नहीं करेंगे आशा करते हैं आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा तीनों की बीच में difference मिलते हैं हम लोग अगरी वीडियो लेक्चर में जहां पर आप इसी तरह से अन्नेक शब्दों को सीख पाएंगे अच्छी तरह से Thank you for watching